नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज सभी लोगों को मैं HINDI DIVAS की शुभकामना व्यक्त करता हूँ। हर वर्ष 14 सितंबर को हम HINDI DIVAS मनाते हैं। पहली बार 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को तत्कालीन माननीय प्रधानमंत्री श्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने इसकी शुरुआत की थी। आज दुनिया में कुछ ऐसे देश हैं जैसे Mauritius, Fiji, Suriname, Guyana, Trinidad Tobago, Nepal, जहां हिंदी द्वितीय भा-, <clears throat> दूसरी भाषा के रूप में, अ, उपयोग में है और जबकि 420 मिलियन लोग मातृभाषा के रूप में हिंदी का, अ, प्रयोग कर रहे हैं। धीरे धीरे विश्व के बहुत बड़ी संख्या में यूनिवर्सिटीज़ में भी हिंदी की पढ़ाई चल रही है। 14 सितंबर से लेकर इक्कीस, 21 सितंबर तक हिंदी सप्ताह मनाया जाता है। पूरे देश में इसके प्रचार प्रसार के लिए विभिन्न तरह के कार्यक्रम, अ, किए जाते हैं। कार्यालयों में भी, अ, इसके बढ़ावा के लिए काफ़ी, अ, अ, कार्यक्रम होते हैं। संविधान में यह प्रावधान था, जब 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ तो वह कि 15 वर्षों बाद हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा, अ, दिया जाएगा। लेकिन जब 15 वर्ष बीता तो मुझे याद आ रहा है कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी की जो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी थी उसने इस पर, अ, कार्य, अ, आंदोलन भी चलाया था। और जब यह आंदोलन चला, जबकि उनकी मंशा यह थी कि हिंदी के साथ साथ जो गैर हिंदी भाषी राज्य हैं वहाँ भी मातृभाषा का विकास हो और वहाँ भी सरकारी कामकाज अब उनकी मातृभाषा में हो, और जो हिंदी भाषा भाषी राज्य हैं विशेषकर उत-, उत्तरी भारत के, वे तो सभी हिंदी में काम करें। लेकिन दक्षिण भारत में चूँकि लगता है कि कुछ कन्फ्यूजन हो गया, इसलिए वहाँ पर हिंदी का काफ़ी विरोध होने लगा। वहाँ पर यह प्रचारित किया गया कि हिंदी, अ, ज़बरदस्ती थोपी जा रही है। केंद्र सरकार ने भी, अ, उस वक्त इसकी नज़ाकत को समझा और मामला फिर, अ, उस वक्त रुका रहा। लेकिन फिर भी अब जो भी सरकारें रही हैं केंद्र में या राज्यों में, वे अपने अपने ढंग से प्रयास कर रही हैं। अ, भाषा फार्मूला भी, अ, चलाए जा रहे हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में चूँकि, अ, 10 राज्यों में, अ, मिलीजुली सरकारें थीं, उसमें बिहार भी था। तो बिहार में उस वक्त श्री कर्पूरी ठाकुर जी उप मुख्यमंत्री थे और शिक्षा विभाग के मंत्री भी थे। उन्होंने अपनी पार्टी, अ, के से-, अ, जो कार्यक्रम थे, पार्टी की जो नीति थी, उसके आधार पर हिंदी को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने मैट्रिक में, अ, अंग्रेजी की अनिवार्यता पास करने में समाप्त कर दी। अ, चूँकि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी का यह महत्वपूर्ण, अ, काम था कि अंग्रेजी के वर्चस्व को तोड़ा जाए।
और कर्पूरी जी ने साथ ही यह भी आदेश दे दिया कि बिहार में अब कोई भी फ़ाइल अंग्रेजी में नहीं लिखे जाएँगे और हिंदी भाषा में ही सारे कार्य होंगे। इसका प्रभाव यह पड़ा कि धीरे धीरे सभी हिंदी भाषी राज्यों ने हिंदी को अपनी शासकीय भाषा बना लिया और हिंदी में सब जगह काम होने लगे। और साथ ही जो दक्षिण के राज्य हैं, पूर्व के राज्य हैं या उत्तर पूर्व के राज्य हैं, ये लोग अपनी अपनी, ये राज्य अपनी अपनी मातृभाषाओं में भी काम करने लगे। यह भी एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी हिंदी के साथ साथ अन्य भारतीय भाषाओं के विकास के लिए। इस वर्ष एक कार्यक्रम में माननीय गृह मंत्री जी ने हिंदी के विषय में एक बयान दिया, जिसके कारण दक्षिण भारत में काफ़ी विरोध होने लगा। फिर ये बात उसको फिर स्पष्ट किया गया कि केंद्र सरकार क्या चाह रही है। मैं समझता हूँ कि इसका निदान निश्चित तौर पर भारत सरकार और सभी राज्य सरकारों की सहमति से ही कोई सर्वसम्मत रास्ता निकल सकता है। मैं आज चर्चा करना चाहूँगा इस हिंदी दिवस के अवसर पर कि हमारे यहाँ जो न्यायपालिका है, चाहे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट हो, ऑनरेबल हाई कोर्ट्स हो या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं, रेवेन्यू कोर्ट्स हैं, इनकी जो लैंग्वेजेस है ये क्या है, लैंग्वेजेस ऑफ कोर्ट क्या है। तो आर्टिकल 348 जो अपने संविधान का, उसमें एक व्यवस्था है 348 में कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के जो भी प्रोसीडिंग्स होंगे वो इंग्लिश उसके लिए अनिवार्य है। मैंने जो पढ़ा उसमें देखा कि महामहिम राज्यपाल और महामहिम राष्ट्रपति को कुछ ये दिया गया है कि राज्यों से अगर कुछ डिमांड्स आते हैं तो वैसी परिस्थिति में इस पर विचार कर जो भी प्रोविजंस हों कुछ कार्रवाई की जा सकती है, लेकिन ये शायद प्रक्रिया काफ़ी कठिन है। मुझे लगता है कि विशेषकर हायर जुडिशियरी में जो बहुत अच्छे अच्छे भी वकील हैं, जो इंग्लिश मीडियम स्कूल से शिक्षा ग्रहण नहीं किए हैं, उनको भी थोड़ी कठिनाई ज़रूर होती है यदि इंग्लिश में उन्हें हर चीज़ बहस में लाना पड़ता है। और साथ ही जो पक्षकार होते हैं वो ज़्यादातर ऐसे होते हैं जो आदेश निकलते हैं या जो बहस होती है उसको अच्छे ढंग से वो इंग्लिश में जो बहस होते हैं फ्लुएंटली, तो उसको समझने में थोड़ी निश्चित तौर पर कठिनाई महसूस होती है। और जो जजमेंट होते हैं वो तो समझिए, मैंने मैं समझता हूँ कि ज़्यादातर जो क्लाइंट्स हैं वो अपने जो लर्नड एडवोकेट्स हैं उनकी सहायता से ही वे समझते हैं। मैं समझता हूँ कि हिंदी एवं अन्य राज्यों की जो मातृभाषाएं हैं उनके विकास हेतु LANGUAGE OF COURTS पर कोई ना कोई सहमति बननी चाहिए, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की सहमति से। और अगर ऐसा होता है तो ये बहुत बड़ी चीज़ होगी अपने पूरे देश की जनता के लिए कि ताकि वो आसानी से सब कुछ कोर्ट के प्रोसीडिंग्स को, बहस को अच्छी ढंग से ग्रास्प कर सके, समझ सके। मैं यहाँ पर चर्चा करना चाहूँगा कि संविधान की आठवीं अनुसूची में हिंदी और अंग्रेजी सहित 22 भाषाएं हैं और ऐसी परिस्थिति में यदि भारत सरकार, सभी राज्य सरकारों और माननीय सर्वोच्च न्यायालय की सहमति से कुछ ऐसा करे कि जैसे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जो आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं हैं उनमें बहस की अनुमति मिलती और वहाँ पर दुभाषिए की व्यवस्था होती, तो मैं समझता हूँ कि सभी के लिए ज़्यादा हितकारी था। और जो जजमेंट होते वो अंग्रेजी के साथ साथ उस राज्य की जो शासकीय भाषा है उसमें होता तो ज़्यादा अच्छा था। दूसरा बिंदु मैं उठाना चाहूँगा कि ऑनरेबल हाई कोर्ट्स जिस राज्य से संबंधित हैं वहाँ पर अंग्रेजी तथा उस राज्य की शासकीय भाषा में बहस करने की अनुमति मिलती तो बहुत ही अच्छा होता और जो जजमेंट होते वो अंग्रेजी के साथ साथ उस राज्य की जो शासकीय भाषा है उसमें भी दिए जाते तो पक्षकारों के लिए भी काफ़ी हितकारी होता। और जहाँ तक district court, other civil courts और रेवेन्यू कोर्ट्स का सवाल है, वहाँ पर तो निश्चित तौर पर अंग्रेजी के साथ साथ उस राज्य, जिस राज्य में वो है, वहाँ की शासकीय भाषा में बहस की अनुमति दी जाती तो बहुत ही अच्छा था और जजमेंट अंग्रेजी में और वहाँ की राज्य की शासकीय भाषा में दिया जाता तो बहुत अच्छा था। आज HINDI DIVAS के अवसर पर मैंने इस वीडियो को जारी किया। हिंदी के उत्तरोत्तर विकास के संबंध में और अपने देश की अन्य भाषाओं के संबंध में। यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।